भोजपुरी म्यूजिक इंडस्ट्री में अभी दो ऐसे स्टार हैं जो सबसे ज़्यादा चर्चा में बने रहते हैं, सबसे ज़्यादा काम करते हैं, इनके द्वारा सबसे अधिक गाने रिलीज किए जाते हैं। पहला तो ट्रेंडिंग स्टार khesarilalyadav हैं और दूसरा अगर आप पवन सिंह को समझ रहे हैं तो गलत है, दूसरा Saregama Hum Bhojpuri म्यूजिक चैनल है। अभी भोजपुरी म्यूजिक इंडस्ट्री में एक तरह से इन दोनों का राज चल रहा है। ऐसा भी कहा जा सकता है कि अगर भोजपुरी में 10 गाने रिलीज होते हैं तो इसमें से 3-4 गाने इनके जरूर होते हैं। खेसारी के बारे में तो सबको पता है कि वो बहुत ज़्यादा काम करते हैं, छोटे-छोटे चैनलों से ढेर सारा गाना निकालते रहते हैं, एक दिन में 15-15 गाना शूटिंग करते हैं, खुद खेसारी ऐसा कहते हैं। लेकिन जब से Saregama Hum Bhojpuri मार्केट में आई है, खेसारी एक दिन में 15 गाना शूट करने के बजाय उनके साथ जब काम करते हैं तो 2 दिन में मात्र एक गाने की शूटिंग कर पाते हैं, क्योंकि इस चैनल का कहना है कि हम जो कंटेंट बनाएंगे वो सबसे अलग होगा, ज़बरदस्त होगा और खेसारी इस चैनल पर सबसे ज़्यादा काम करने वाले कलाकार हैं। इस चैनल से जो भी बड़े-बड़े गाने आए हैं, जो हिट हुए हैं, अधिकतर खेसारी के गाने हैं। लेकिन खेसारी के अलावा एक और कलाकार है जो इस चैनल का फेवरेट है और वह गायक है arvindakelakallu। जब से Saregama Hum Bhojpuri चैनल आया है उससे जुड़ने वाले शुरुआती सुपरस्टार गायकों में खेसारी और कल्लू ही रहे हैं और इन दोनों का गाना ही इस चैनल पर सबसे ज़्यादा व्यूज बटोरने वाला गाना है। अब इस 2023 में होली के लिए भी इस चैनल ने खास तैयारी कर ली है और वह इस साल दोनों कलाकारों के साथ यानी कल्लू और खेसारी के साथ एक से एक नए गाने लेकर आने वाली है। और इसको लेकर Saregama Hum Bhojpuri के मार्केटिंग हेड बद्रीनाथ झा ने खुलासा किया है, जिसके बारे में विस्तार से हम वीडियो में आगे बात करेंगे। पर उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। पिछले कुछ दिनों से Saregama Hum Bhojpuri म्यूजिक चैनल, जो भारत की सबसे पुरानी कंपनी सारेगामा का एक चैनल है, वह भोजपुरी को आगे बढ़ाने के लिए, भोजपुरी में अच्छा कंटेंट बनाने के लिए एक मुहिम चला रही है। इसके लिए वो अलग-अलग कार्यक्रम कर रही है। कुछ दिन पहले ही उन्होंने पटना में सारेगामा हम नाइट का आयोजन किया था। इसके बाद कल्लू के अपने ऑफिशियल चैनल से आए हुए गाने को सारेगामा ने खूब प्रमोशन किया, क्योंकि अब Saregama Hum Bhojpuri केवल अपने चैनल से आए हुए गानों का ही नहीं बल्कि दूसरे चैनल से आए हुए गानों का भी मार्केटिंग और प्रमोशन का काम देख रही है। इसकी शुरुआत उन्होंने कल्लू के चैनल से आए हुए गाने से की है। और इसी इवेंट में जब चैनल के मार्केटिंग हेड बद्रीनाथ झा से सवाल किया गया कि इस बार होली को लेकर उनका क्या प्लान है, क्या इस बार भी होली में Saregama Hum Bhojpuri बाकी चैनलों से अलग कुछ नया लेकर आएगी, उनको पीछे छोड़ेगी, क्या इस बार भी चैनल से भोजपुरी के सुपरस्टार गायकों के साथ गाने उनके धमाल मचाने वाले हैं, तो बद्री झा का जवाब था बिल्कुल ऐसा ही होगा। बद्री झा बताते हैं कि हमारा तो भोजपुरी के सारे कलाकारों के साथ बहुत अच्छा संबंध है, हम खेसारी के साथ भी खूब काम करते हैं, तो हम पवन सिंह के साथ लाल घाघरा जैसा बड़ा हिट भी देते हैं। कल्लू, नीलकमल, समर सिंह जैसे गायक भी हमारे चैनल से हमेशा धमाल मचाते रहते हैं और इसके अलावा नए टैलेंट को भी हम खूब मौका देते रहते हैं। और इस बार भी होली में हमारा यही प्लान है। पहले भोजपुरी को लेकर कहा जाता था कि यहाँ पर बड़े बजट के और नए मूड के गाने नहीं चलते हैं, लेकिन हमने इस बात को झूठा साबित करके दिखाया है। हमारे गाने बॉलीवुड की तरह अब बड़े बजट के होते हैं, वीडियो का क्वालिटी ज़बरदस्त होता है, साथ ही हम नए मॉडर्न म्यूजिक के गाने भी लाते हैं और इसके अलावा पुराने पारंपरिक संगीत पर भी काम करते हैं और दर्शक हमारे काम को खुले दिल से एक्सेप्ट करते हैं।
इसका नतीजा है कि हमारे चैनल पर काफ़ी कम दिन में ही 10 मिलियन सब्सक्राइबर पूरे होने वाले हैं और इस बार के होली में भी हम यह परंपरा कायम रखने वाले हैं। इस बार होली में भी एक से बढ़कर एक गाने देखने को मिलेंगे जो बाकी दूसरे चैनलों से काफ़ी बेहतरीन होंगे। खेसारी और कल्लू के गाने को लेकर बद्री झा ने बताया कि दोनों ने खूब मेहनत करके गानों की शूटिंग पूरी कर ली है। इस बार दोनों अपने होली के गानों से धमाल मचाने वाले हैं। बद्री झा ने बताया कि इस बार भी खेसारी हमेशा की तरह ढेर सारे गाने लेकर आ रहे हैं और इस साल Saregama Hum Bhojpuri से खेसारी के पांच गाने रिलीज होने वाले हैं। सभी के सभी गाने जबरदस्त हैं। हालांकि इसमें से एक गाना मुर्गिया तसली में बनी आज ही रिलीज हुआ है, जिस पर दर्शकों का अच्छा रिस्पांस देखने को मिल रहा है। यह गाना अभी ही ट्रेंड करने लगा है और कुछ ही घंटे में इस पर एक मिलियन व्यूज के आंकड़े को भी ये गाना पार कर गया। इसके अलावा कल्लू को लेकर बद्री झा ने बताया कि कल्लू का इस साल का उनके चैनल से दो होली का गाना रिलीज होगा। बाकी आप भोजपुरी में एक नई चीज़ देख रहे होंगे कि कल्लू और खेसारी में काफ़ी नज़दीकी बढ़ रही है। दोनों एक दूसरे का खूब सपोर्ट कर रहे हैं। पवन सिंह से खेसारी का विवाद होने के बावजूद पवन सिंह को गुरु मानने वाले कल्लू पहली बार खेसारी का तारीफ करते हुए दिखे और यह शायद Saregama Hum Bhojpuri चैनल के कारण ही हो रहा है, क्योंकि यह चैनल दोनों कलाकारों को काफ़ी मजबूती से अपने साथ जोड़कर रखी हुई है। चैनल का कोई भी कार्यक्रम होता है तो दोनों कलाकार साथ पहुंचते भी हैं। बाकी खेसारी के फैंस के लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि Saregama Hum Bhojpuri जैसे बड़े चैनल से खेसारी के पांच होली के गाने आने वाले हैं। क्या आपको भी इन गानों का इंतजार है? कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप। भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।